हेलो एवरीवन, आज हम सातवीं क्लास की विज्ञान की कार्यपुस्तिका में अध्याय 13 गति और समय में दिए गए प्रश्नों को अच्छे से हल करना सीखेंगे। सभी बच्चे वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरी देखें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें और अगर वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक ज़रूर करें। तो देखिए, एक बार शुरुआत करते हैं। यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन है कि अपने अनुभव के आधार पर पांच तीव्र व पांच मंद गति से चल करने वाले वाली वस्तुओं की सूची बनाओ। तो इसमें है तीव्र गति करने वाली वस्तुएं, जैसे कि रेलगाड़ी, कार, बस, हवाई जहाज़, ट्रैक्टर इत्यादि। आगे लिखनी है मंद गति करने वाली वस्तुएं, उसमें आ जाती है बैलगाड़ी, रोलर गाड़ी और साइकिल। यहाँ पर इसी क्वेश्चन का स पार्ट है कि तुम यह किस आधार पर तय करोगे कि कौन सी वस्तु तीव्र गति कर रही है और कौन सी वस्तु मंद गति कर रही है। तो इसमें हम लिखेंगे कि जिस वस्तु द्वारा एकांक समय में ज़्यादा दूरी तय की जाती है तो हम कह सकते हैं कि वो वस्तु तीव्र गति से चलती है। यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन है इसमें कि अपनी किसी एक यात्रा के विषय में निम्न प्रश्नों के उत्तर दो। यात्रा करने का स्थान और साधन, स्थान ही साधन, इसमें है यहाँ यात्रा करने का साधन रेलगाड़ी, बस, हवाई जहाज। कहाँ से कहाँ तक की एक यात्रा का वर्णन करना है, जैसे सिरसा से जयपुर तक की। यात्रा पूरी करने में लिया गया समय बारह घंटे लगे। एक घंटे में तय की गई औसत दूरी छः किलोमीटर जो है एक घंटे में तय की गई औसत दूरी थी। और यात्रा के साधन की चाल क्या थी? साठ किलोमीटर प्रति घंटा, साठ किलोमीटर पर आवर। ठीक है, तो ये यात्रा के का जो है ये प्रश्नों के उत्तर दिए गए थे। आप अगर कहीं और यात्रा की है तो उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर लिखना है। अब आगे है यहाँ पर प्रश्न नंबर तीन। अब इसी तरह से यहाँ तीसरे क्वेश्चन में है कि नीचे समय मापने के लिए कुछ साधन दिखाए गए हैं, तुम समय मापने के लिए इनमें से किस साधन का प्रयोग करते हो? तो समय मापने के लिए जो है हम घड़ी का प्रयोग करते हैं। और यहाँ पर देखिए ये अलग-अलग समय मापने के साधन दिखाए गए हैं। ये अलग से घड़ी दिखाई गई है, पेंडुलम भी है इसमें नीचे। यहाँ पर देखिए ये अलार्म घड़ी है, ये अलग से डिजिटल वॉच जो है वो दिखाई गई है। इसी तरह से पुराने ज़माने में पहले जब घड़ी नहीं होती थी तो समय देखने के लोग के लिए लोग इसका ही प्रयोग करते थे। और इसी तरह से एक साधन यहाँ पर भी दिखाया गया है। तो अब यहाँ पर है इसमें कि इन सभी साधनों में क्या समानता है, तो सभी समय को मापने वाले साधन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दीवार घड़ी में कौन-कौन सी ऐसी क्रियाएं हैं जो बार-बार होती दिखती हैं, ये क्रियाएं कितने कितने समय के बाद दोहराती हैं, किसी भी घड़ी को देखकर बताओ।
तो इसमें है, एक तो सेकंड वाली सुई होती है, सेकंड वाली सुई एक मिनट में एक चक्कर पूरा करती है। एक मिनट वाली सुई होती है जो एक घंटे में एक चक्कर पूरा करती है और एक घंटे वाली सुई होती है जो चौबीस घंटे में एक चक्कर पूरा करती है। तीन सुइयां हैं इसमें। अब आगे यहाँ पांचवा क्वेश्चन आ जाता है कि खुले मुंह का टीन का एक डिब्बा लो और उसके पैंदे के बीच में कील से एक बारीक छेद कर लो। एक बाल्टी में साफ पानी भरकर डिब्बे को उसमें तैरा दो। छेद से डिब्बे के अंदर पानी भरने लगेगा। अगर डिब्बे में पानी नहीं भरता है तो छेद को और बड़ा कर दो। अब डिब्बे के अंदर से सारा पानी निकाल कर उसे फिर से बाल्टी के पानी के ऊपर तैराओ और डिब्बे के डूबने का समय घड़ी देखकर पता करो। तो डिब्बा कितने समय में डूबा? पाँच मिनट में डूबा। आप यही एक्टिविटी घर पर कर सकते हैं, जितने मिनट में डूबा आपको यहाँ पर लिखना है। आगे है कि इस क्रिया को कम से कम पाँच बार दोहराओ। प्रत्येक अवलोकन के पहले डिब्बे में से सारा पानी जरूर निकाल देना। क्या हर बार डिब्बा लगभग बराबर समय में डूबता है? तो हर बार बराबर डूबेगा लगभग, ये लिखेंगे हम। डिब्बा डूबने का औसत समय क्या है? वो है पाँच मिनट। अब यहाँ पर नेक्स्ट the में है कि क्या इस औसत समय के बराबर समय की अवधि नापने के लिए इस डिब्बे का उपयोग कर सकते हैं? इसे समय के मापन के लिए साधन के रूप में काम में ले सकते हैं। आगे यहाँ नीचे चार दोलन दिए गए हैं, इन्हें देखकर निम्न प्रश्नों के उत्तर दो। तो यहाँ पर देखिए ये दोलन दिए गए हैं, ये क दोलन है, ये ख और ये ग और ये घ, चार दोलन है कि किस दोलन का दोलन काल सबसे अधिक होगा। तो इसमें जो ये घ दोलन है, सबसे बड़ा दोलन जो दिखाया गया है, इस दोलन का जो है दोलन काल सबसे अधिक होगा। आगे है यहाँ पर ब क्वेश्चन इसमें कि एक दीवार घड़ी धीमी चलती है, बताओ घड़ी सुधारने वाला उसके दोलन की लंबाई घटाएगा या बढ़ाएगा? तो इसमें लिखेंगे जो है दोलन की लंबाई घटाएगा। एक टोली को समय और दोलन का प्रयोग करना है, उसमें एक दोलन किसे माना जाए, इस पर विवाद हो गया। तो यहाँ पर एक टोली है और उसमें विवाद हो गया कि दोलन किसे माना जाए। टोली के अलग अलग छात्रों के मत निम्नलिखित थे। चित्र को देखकर निम्नलिखित में से तय करो कि किसे एक दोलन माना जाए और क्यों। तो यहाँ पर देखिए ये दोलन किसे माना जाना चाहिए। ये दोलन है, ये ग से ख की तरफ जाता है ऐसे, फिर ग से क की तरफ भी जाएगा, फिर क से वापस ख पर आएगा। तो इस तरह से ये दोलन करता है, है ना। तो किसे दोलन माना जाना चाहिए? यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो ये स दिया गया है कि क से ख तक, ख से क तक और ग क से ग तक जब ये जाता है तो उसे एक दोलन माना जाता है, तो इसे दोलन माना जाना चाहिए।
अब यहाँ आठवां क्वेश्चन आ जाता है कि लगभग दो मीटर लंबे धागे को एक सिरे पर एक पत्थर अच्छी तरह से बाँध लो। इस पत्थर को दरवाजे की चौखट में लगे सांकल के कुंदे से लटका दो। अगर वहाँ कुंडा ना हो या कुंडा ढीला हो तो चौखट में एक कील ठोककर उसमें धागा बाँध लो। पत्थर को एक और थोड़ा हटाकर छोड़ लो। ऐसे करने पर दोलक का क से ख तक जाना और वापस क तक आना एक पूरा दोलन माना जाता है। यह ध्यान रखना है कि दोलन, दोलक को धक्का देकर नहीं चलाना है, बस एक तरफ को थोड़ा हटाकर छोड़ देना है। पता लगाओ कि आपके दोलक को एक दोलन करने में कितना समय लगता है। तो इसमें तीन सेकंड का समय लगेगा। क्या दोलन काल नापने में कोई कठिनाई आई? हाँ, कठिनाई आई। यदि हाँ तो क्या आई कि कम समय है। अब यहाँ पर है कि अब एक साथ दस दोलनों का समय नापो। दोलक को दस दोलन करने में कितना समय लगा? तो यहाँ पर है बीस सेकंड का समय लगा। ऊपर किए गए नाप के आधार पर बताओ कि एक दोलन में औसतन कितना समय लगेगा। तो एक दोलन में जैसे यहाँ पर दिया गया है बीस बटा दस, यानी कि टोटल जितने दोलनों की संख्या हुई है वो हम करेंगे और कुल समय कितना लगा है वो, यानी कि ऊपर हमें कुल समय लिखना होता है। यानी मान लो कुल समय है यहाँ पर बीस मिनट और कितने दोलनों में हुआ है ये दस दोलन में हुआ है, तो बीस बटा दस इसको काटेंगे तो ये दो सेकंड ये समय आ जाएगा। इसी तरह से यहाँ पर है ये यह कि दोलन द्वारा बीस, तीस, चालीस और पचास दोलन करने में लगे समय को अलग नापो और अपने आंकड़े नीचे बनी तालिका में लिखो। तो यहाँ जैसे दोलन की संख्या दी गई है बीस, कुल समय है चालीस मिनट लगते लगे हैं और यहाँ पर दोलन काल दिए हैं तीन दोलन काल। तो औसत दोलन काल दो औसत दोलन काल निकालने के लिए क्या है कुल समय, यानी जैसे है कुल समय है ये चालीस बटा दोलनों की संख्या, तो इसको ये काटेंगे तो आ जाएगा दो सेकंड। इसी तरह से जितने भी दोलन बढ़ते जाएँगे, यहाँ पर देखिए जिस तरह से दोलन बढ़ते जाएँगे उसी तरह से इनका समय भी बढ़ता जाएगा और इस तरह से आपको यह है औसत दोलन काल जो है वो निकाल लेना है। आगे यहाँ पर है कि क्या हर बार दोलन काल लगभग बराबर आया? तो हाँ, लगभग बराबर आया है, ऐसे लिखेंगे इसमें।
इसी तरह से यहाँ पर नेक्स्ट है कि जिस बिंदु से दोलक को लटकाया है, उस बिंदु और पत्थर के बीच की दूरी को दोलक की लंबाई मानो। दोलक की लंबाई 20 सेंटीमीटर रखकर उसके 10 दोलन का समय नापो। इस क्रिया को तीन बार करो और 50 दोलनों में लगे समय का औसत निकालो। अब दोलक की लंबाई 10-10 सेंटीमीटर बढ़ाकर इस क्रिया को दोहराओ। इस क्रिया को तय करते जाओ जब तक कि दोलक की लंबाई 50 सेंटीमीटर ना हो जाए। तो इसी तरह से ये धागे की लंबाई अब बढ़ाते जाना है, 20, 30, 40, 50 दोलनों की संख्या के लिए दोलन का समय दिया है यहाँ जैसे अलग अलग। तो इसी तरह से जैसे बच्चों आपको ऊपर बताया था उसी हिसाब से यहाँ पर ये भी करना है। दोलन का समय आ जाएगा, बटा में दोलनों की संख्या आ जाएगी और फिर जो है इसे हम कर देंगे। जैसे यहाँ ऊपर सिखा बताया था ना कि दोलन का समय आ गया और दोलन की संख्या, जैसे ये बताया था सेम ऐसे ही ये प्रोसेस भी करनी है। अब आगे है कि दोलक की लंबाई बढ़ने से दोलन काल पर क्या असर पड़ता है, आवर्तकाल बढ़ेगा। यहाँ नेक्स्ट है इसमें कि दो सेकंड दोलन काल वाले दोलक की लंबाई कितनी होनी चाहिए, अपनी तालिका के आधार पर अनुमान लगाकर बताओ। तो ये 20 सेंटीमीटर होनी चाहिए। जिस दोलक के समय को सेकंडों से आसानी से नाप सकते हैं उसे सेकंड का दोलक कहते हैं। नेक्स्ट अब इसमें दसवां क्वेश्चन आ जाता है यहाँ पे कि निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एक खरगोश की चाल 50 किलोमीटर प्रति घंटा है तो फिर मीटर प्रति सेकंड में उसकी चाल कितनी होगी, यानी ये पचास किलोमीटर प्रति घंटा दे रखा है और वो मीटर प्रति सेकंड में हमें निकालना है। तो हम इसके लिए चाल कितनी होगी, चाल का यही हम इसमें लिखेंगे। चाल का जो फार्मूला होता है वो होता है दूरी बटा समय। तो दूरी है यहाँ पर 50 किलोमीटर में है तो इसको मीटर बनाना है, तो हमने क्या कर दिया है यहाँ एक हज़ार से इसे गुणा कर दिया है और बटा समय, समय यहाँ घंटे में दिया गया था एक घंटा यानी साठ मिनट है और उसे सेकंड में बनाना है तो छत्तीस सौ सेकंड आ गई है। और इसे हम जब काटेंगे तो काटने के बाद हमारा जो आंसर होगा वो आ जाएगा तेरह पॉइंट छः छः मीटर प्रति सेकंड। इसी तरह से यहाँ ये क्वेश्चन है नेक्स्ट कि एक ट्रेन पाँच घंटे में 550 किलोमीटर तक की दूरी तय करती है, ट्रेन की चाल किलोमीटर प्रति घंटा में कितनी हुई, मीटर प्रति सेकंड में उसकी चाल कितनी हुई। तो चाल निकालने का फार्मूला है दूरी बटा समय। 550 किलोमीटर है यहाँ पर तो 550 बटा पाँच घंटे समय दिया गया है, निकालेंगे तो ये आ जाएगा 110 किलोमीटर प्रति घंटा। अब जब हम इसे प्रति सेकंड मीटर प्रति सेकंड में निकालेंगे तो वही फार्मूला है जैसा ऊपर मैंने समझाया था 110, तो इसका ये आगे चाल जो है 110 बट गुणा एक हज़ार बटा छत्तीस सौ और इसको करके अब इसको काटेंगे तो ये आ जाएगा ग्यारह सौ बटा छत्तीस मीटर प्रति सेकंड में आ जाएगा और इसका आंसर जो है इसको भाग देने के बाद हो जाएगा तीस पॉइंट पाँच पाँच मीटर प्रति सेकंड।
अब इसी तरह से यहाँ पर ग्यारहवां क्वेश्चन दिया है, इसे ध्यान से देखिए कि अपने बाजार, अपने घर से बाजार के लिए निकली राधा की यात्रा के आंकड़े नीचे तालिका में दिए गए हैं। ये समय मिनट में दिया गया है और तय की गई दूरी मीटर में दी गई है। तो राधा जो है बाजार के लिए निकली थी, ये समय अंतराल दिया गया है, यहाँ पर इसे दो मिनट लगे, ये दो मिनट, यहाँ दो, तो ये टोटल करके जो है वो चौदह मिनट हो जाती हैं। यहाँ पर जब ये हम काउंट करेंगे ये चौदह मिनट हो गई। और तय की गई दूरी देखिए एक बार, ये साठ से एक सौ बीस है, ये एक सौ बीस से दो सौ चालीस यानी एक सौ बीस हो गई, ये यहाँ साठ हो गई, दो सौ चालीस से तीन सौ साठ, ये यहाँ एक सौ बीस हो गए। इस तरह जब हम इन्हें काउंट करेंगे ना टोटल, तो इनकी दूरी जो है वो चार सौ अस्सी किलोमीटर पर आवर आ जाएगी यहाँ पर। जब इनको टोटल करेंगे, इनको टोटल करना है, ठीक। अब इसमें यहाँ पर इसी तरह से पहला क्वेश्चन दिया कि इस तालिका को देखकर बताओ कि राधा की औसत चाल क्या थी। तो औसत चाल वही दूरी बटा समय होती है। तो दूरी बटा समय यानी कुल दूरी कितनी है, कुल दूरी है यहाँ पर लिखेंगे हम चार सौ अस्सी बटा समय कितना है, उसे चौदह मिनट लगी है। अब इसे काट लेंगे यानी भाग दे देंगे चार सौ अस्सी से चौदह को, और फिर यहाँ पर आपको लिखना है कि कितने किलोमीटर पर आवर जो है उसकी चाल हो गई, ये आपको खुद करना है। आगे यहाँ पर इसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ इसमें दिया है, क्या राधा लगातार एक ही चाल से चलती है? नहीं, एक चाल से राधा नहीं चल रही है। यहाँ पर देखिए ये साठ आ गई यहाँ पर, यहाँ पर एक सौ बीस की चाल से चल रही है, ये इसमें यहाँ पर एक सौ बीस आ गया। यहाँ पर कुछ रेस्ट भी किया है राधा ने, तीन सौ साठ, तीन सौ साठ, तीन सौ साठ, यानी जीरो जीरो लिख रखी, इसका मतलब है यहाँ पे रेस्ट किया है। ये दो और दो, ये चार, चार मिनट के लिए यहाँ पर रेस्ट हुआ है। उसके बाद इन दोनों के बीच अंतर नब्बे ये दे रखा है, नब्बे ये है ना, तो फिर ये अलग-अलग चाल से जो है वो चली है, चाल इक्वल नहीं रही है। अब यहाँ यात्रा के किस हिस्से में राधा की चाल सबसे अधिक थी? तो यहाँ पर जब हम ऊपर देखेंगे ना बच्चों, राधा की चाल यहाँ पर 120 और ये भी 120, तो ये 120 से लेकर 360 तक राधा की चाल यहाँ देखिए ये 240 किलोमीटर प्रति ये रही है आवर, यानी कि मीटर में रही है, 240 मीटर रही है यहाँ पर, 240 मीटर, ठीक है। तो इसमें हम लिखेंगे कि 120 से 360 में समय चार से आठ मिनट में इतनी दूरी तय की है इन्होंने। क्या वो रास्ते में रुकी? यदि हाँ तो कितने समय के लिए रास्ते में रुकी? हाँ भी लिखेंगे हम यहाँ पर, क्या वो रास्ते में रुकी? हाँ। कितने समय के लिए? चार मिनट के लिए वो रुकी है यहाँ पर।
अब इसी तरह से यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सीता की घर से स्कूल तक की यात्रा के आंकड़े तालिका में दिए गए हैं। यहाँ पर आंकड़े और तालिका आएगा। अब हम इन आंकड़ों के से समय व दूरी से घर से दूरी का ग्राफ बनाएँगे। तो यहाँ पर ये समय दिया गया है, दो मिनट, चार मिनट, छः, आठ, दस, बारह मिनट। तय की गई दूरी दो मिनट में एक सौ बीस है, चार मिनट दो सौ चालीस, छः में तीन सौ साठ। तो ये सारी यहाँ पर जो है ये दूरी दिखाई गई है। और यहाँ पर इसका ग्राफ बनाना है, तो हम किस तरह से ग्राफ बनाएँगे, ये देखिए इस तरह से ये ग्राफ बनेगा। ये यहाँ पर समय मिनट में दिखाया गया है और ये दूरी दिखाई गई है मीटर में, और इस तरह से हम इसका ग्राफ जो है वो हमें तैयार करना है। आगे अब इसमें लिखा है कि तुमने पिछले वर्ष ग्राफ बनाना सीखा था। इस ग्राफ को बनाने के लिए तुम समय x और तय की गई दूरी वाई एक्स पर बनाएँगे, वाई एक्स पर बनाएँगे। अपने ग्राफ कागज़ पर x और वाई एक्स बनाकर दोनों अक्षों के पैमाने तय करो। ये पैमाने ग्राफ कागज़ के ऊपरी दाएँ कोने पर लिखो। अब आंकड़ों के अनुसार दो मिनट समय व 120 मीटर दूरी का बिंदु ग्राफ पर अंकित करो। इसी प्रकार से इस पांच बिंदु भी ग्राफ पर बनाओ। इन सभी बिंदुओं को जोड़ने वाली सरल रेखा स्केल की सहायता से खींचो। यह ग्राफ सीता की घर से स्कूल तक की गति की ग्राफ है। आपके द्वारा बनाया गया सारे ग्राफ तय की गई दूरी और समय के ग्राफ है, न कि यात्रा के रास्ते। इन्हें कभी भी रास्ते समझकर मत गड़बड़ा जाना। अब यहाँ पर इसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए इसमें कि चित्र के ग्राफ को देखकर अंक पढ़े बिना बताओ कि यहाँ पर देखिए ये मिनट समय दी गई है, मिनट में है, एक से छः मिनट यहाँ दिखाए गए हैं। यहाँ पर अगर हम करें तो ये सातवां मिनट होगा, ठीक है। और यहाँ इस साइड जो है दूरी और दी गई है मीटर में ही, ये दूरी मीटर में है, 120 मीटर, 240, 360 मीटर इस तरह से। तो ये टारगेट था कि नंदू और लच्छू को जो है ये यहाँ तक पहुँचना है। देखिए ये दूरी तय करनी है इनको। तो नंदू ने ये दूरी जो है वो छः मिनट में यहाँ पर पार की है, ये छः मिनट में, लेकिन लच्छू ने ये दूरी सात मीटर में जो है वो पार की है। अब यहाँ पर ये क्या इसमें दिया है कि लच्छू और नंदू में किसकी चाल ज़्यादा थी, तो इसमें नंदू की चाल ज़्यादा थी। लच्छू ने घर से स्कूल तक की दूरी कितने समय में तय की, वह उसकी चाल कितनी थी, तो उसने सात मिनट में पार किया है।
नंदू की चाल क्या थी? तो हम चाल के लिए जो है दूरी बटा समय करेंगे। टोटल दूरी 720 थी और बटा समय यहाँ पर पाँच मिनट, तो इसकी आ गया 124 मीटर प्रति मिनट। ये जो है आंसर इसका आ जाएगा। तो बच्चों आज ये वीडियो यहीं पर ख़त्म होती है। नेक्स्ट पार्ट फिर मैं नेक्स्ट वीडियो में ही लेकर आऊँगी। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो सब्सक्राइब भी कर लें। तो बच्चों हम फिर मिलेंगे नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय।